हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम मैथ्स का जो हमारा सेकंड चैप्टर जो सेकंड टॉपिक जो था नंबर वर्क, इसका हम पार्ट थ्री करने वाले हैं, जो मैं आपको यहाँ से कराने वाला हूँ। यहाँ से हम करेंगे, ठीक है। बाकी का जो चैप्टर है यहाँ तक मैंने पार्ट वन और पार्ट टू में एक्सप्लेन कर दिया है। अगर आप वो, वो नहीं देख रहे हो तो पहले वो देख लो, जिसका लिंक आपको कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हो, ठीक है। कमेंट सेक्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, अगर वहाँ नहीं रहा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कंफर्म मिल जाएगा आपको, ओके। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस भी मिले। और इस वीडियोस में मैंने बाकी चैप्टर्स आपको दे दिए, अगर आप नहीं देखे तो देख लो। और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक और लिंक दिया है जिस पर आप क्लिक करोगे, उस लिंक पर जब आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियोस मिल जाएंगे, ठीक है। चलो भी स्टार्ट करते हैं। देखो क्या आपको biggest and smallest number from given digits. Biggest मतलब क्या होता है बच्चों? बड़ा। स्मॉलेस्ट मतलब छोटा। देखो क्या यहाँ पे बोल रहे हैं कि बड़ा और छोटा नंबर, ये जो गिवन डिजिट्स मतलब जो आपको यहाँ पे नंबर्स डिजिट्स दिए गए हैं उसमें से आपको सबसे बड़ा और सबसे छोटा नंबर बताना है, ओके। तो देखो बच्चों यहाँ पे क्या बोला है आपको, ताई। देखो ताई मतलब क्या, बहन। बहन क्या बोली है देखो, let's make three digit number using digits two three and five. देखो ताई जो है ना, बड़ी बहन क्या बोल रही है कि तर-, चलो हम थ्री डिजिट नंबर बनाते हैं, कौन से नंबर्स का इस्तेमाल करके, टू थ्री और फाइव का इस्तेमाल करके, ठीक है। ये तीनों नंबर का इस्तेमाल करके हम थ्री डिजिट नंबर बनाते हैं। बच्चों देखो थ्री डिजिट नंबर क्या होता है, जिसमें तीन नंबर एक साथ हो, ओके। यहाँ पे आप देख सकते हो तीन नंबर एक साथ है, यहाँ पे भी तीन नंबर एक साथ है, यहाँ पे भी, तो ये सब थ्री डिजिट होते हैं जहाँ पे तीन नंबर एक साथ हो। टू डिजिट क्या होता है, जहाँ पे दो नंबर एक साथ हो। फोर डिजिट क्या होता है, जहाँ पे चार नंबर एक साथ हो, ठीक है। ऐसे हम बोलते हैं डिजिट नंबर जो रहते हैं अलग अलग। अब देखो सोनू क्या बोल रहा है, do we use one digit only once. Sonu पूछ रहे हैं क्या हम एक डिजिट सिर्फ एक ही बार इस्तेमाल करेंगे। तब देखो टोनी क्या बोल रहे हैं, yes otherwise will get too many numbers. Tony बोल रहे हैं कि हाँ, मतलब हम एक नंबर को एक ही बार इस्तेमाल करेंगे, नहीं तो हमें बहुत सारे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। मतलब एक डिजिट को हम एक ही बार इस्तेमाल करेंगे, ओके। अब देखो आगे क्या है, अब, अ, टोनी आगे क्या बोल रहा है, two hundred and twenty two, two hundred and thirty two, two hundred and thirty three, three hundred and twenty three, three hundred and thirty three, two hundred and thirty five, two hundred and fifty three, so many numbers like this. देखो टोनी क्या बोल रहा है कि देखो अगर हम, ए, बार बार एक डिजिट को बार बार इस्तेमाल करेंगे तो हमको इतने सारे नंबर मिल जाएंगे, टोनी बोल रहा है, ठीक है। अब सलमा क्या बोल रही है, but if you use each digit only once then of course we get only these numbers two hundred and thirty five, two hundred and fifty three, three hundred and twenty five, three hundred and fifty two, five hundred and thirty two, five hundred and twenty three. अब सलमा क्या बोल रही है कि अगर हम हर एक डिजिट को सिर्फ एक ही बार इस्तेमाल करेंगे तो हमें सिर्फ ये नंबर्स मिलेंगे। कितने देखो, one two three four five six, सिर्फ सिक्स नंबर मिलेंगे।
देखो बच्चों, एक डिजिट को एक ही बार यूज़ करने का मतलब क्या होता है कि देखो ये नंबर में अगर टू आया है ना आपका, तो वापस आप टू नहीं ले सकते हो, ठीक है। तीनों नंबर अलग रहना चाहिए। अब देखो ये नंबर में देखो तीनों नंबर अलग रहना चाहिए, उसको बोलते हैं कि हर डिजिट को एक ही बार यूज़ करना। अब देखो यहाँ पे देखो तीनों नंबर देखो टू है, तो देखो ऐसे टाइप के हम बहुत सारे नंबर बना लेंगे। और अगर हम हर एक नंबर को सिर्फ एक ही बार इस्तेमाल करेंगे, मतलब देखो ये देखो हमने थ्री डिजिट नंबर बनाया है, इसमें टू एक बार है, थ्री एक बार है, फाइव एक बार है, कोई भी नंबर वापस रिपीट नहीं हुआ है। तो इस तरीके से हमें सिर्फ कम नंबर्स ही मिलेंगे, ओके। तो वही यहाँ पे सलमा बता रही है। अब देखो ताई, ताई क्या बोले, okay now compare these numbers and decide which ones are smaller and which ones is bigger. अब ताई क्या बोल रही है कि अब इन नंबर्स को आप कंपेयर करो, इनकी तुलना करो और ये पता लगाओ कि कौन सा नंबर इसमें बड़ा है और कौन सा छोटा है। टोनी क्या बोल रहा है देखो, 532 and 523 have the biggest hundreds digits. Tony क्या बोल रहा है कि 532 और 523 जो है ये सबसे ज़्यादा डिजिट है इनके पास, ठीक है। ऐसा क्यों टोनी बोल रहा है? देखो बच्चों ये देखो ये सारे नंबर 200, अ, 200, देखो सबके नंबर कहाँ से शुरू हो रहे हैं, 200, 200, 300, 300, और ये दोनों नंबर के देखो 500 से शुरू हो रहे हैं, देखो 532, 523। तो इसके लिए टोनी बोल रहा है कि ये दोनों नंबर सबसे बड़े हैं। अब देखो आगे क्या है, if we compare these two, 32 is bigger than 23। देखो अब, अब टोनी क्या बोल रहा है कि अगर हम ये जो हमें सबसे बड़े नंबर मिले हैं ना दो, अगर इन दोनों नंबर्स को हम कंपेयर करेंगे तो इसमें हमें क्या पता चलेगा, पहला नंबर तो दोनों का सेम है, फाइव फाइव है, लेकिन दूसरा नंबर देखो थ्री है इसका और इसका टू है, तो कौन सा बड़ा हुआ, थ्री बड़ा हुआ ना। तो वही टोनी बोल रहा है कि अगर हम ये दोनों को कंपेयर करें तो ये थ-, ये वाला नंबर इससे बड़ा है, तो हम कैसे लिखेंगे 532, ये बड़े नंबर की तरह मुंह खुल जाएगा इसका, मतलब 532 is bigger than 523। अभी देखो आगे आपको क्या है, so 532 is the biggest of all the numbers we can make from, from the digits 2, 3 and 5। तो क्या बोले यहाँ पे, इसलिए जो 532 है ये सबसे बड़ा नंबर है जो हमने 2, 3 और 5 से बनाया है हमने, मतलब ये 2, 3 और 5 का यूज करके जो हमने ये नंबर्स बनाए हैं, इन नंबर्स में से 532 जो है, 532 मतलब ये वाला सबसे बड़ा है, ठीक है, ये हमें मिला है, ओके। अभी देखो आगे आपको क्या है, अभी सलमा क्या बोल रही है, of the numbers we made here take those with 2 in the 100 place. क्या बोल रहे हैं देखो अभी सलमा क्या बोल रही है कि जो भी हमने नंबर्स बनाया है उसमें से ज-, जिसके पास भी 200 से नंबर जिसके स्टार्ट होते हैं ना, 200 से 200 से, उनको लो। तो देखो कौन सा नंबर है वो, that is 235 and 253। Salma क्या बोल रही है, वो नंबर्स कौन से है, 235 है और दो, दो सौ तिरपन है, मतलब 235 और 253 है। ये नंबर्स 200 से शुरू होते हैं। अब सलमा क्या बोली है, now 35 is smaller than 53।
अब देखो सलमा क्या बोल रही है कि जो ये थर्टी फाइव है ये फिफ्टी थ्री से छोटा है। मैं पता है ना बच्चों, तिरपन रुपया मतलब फिफ्टी थ्री रुपीज़ आपके पास है और आपके दोस्त के पास थर्टी फाइव रुपीज़ है। किसके पास ज़्यादा हुआ है? आपके पास ना। तो वही सलमा बोल रही है कि thirty five is smaller than fifty three, so two hundred and thirty five is smaller than two hundred and fifty three. Salma क्या बोल रही है कि इस कारण जो टू हंड्रेड एंड थर्टी फाइव मतलब जो दो सौ पैंतीस है वो दो सौ तिरपन से छोटा है। क्योंकि बच्चों देखो पहला तो इसका सेम है टू हंड्रेड है, इसका भी टू हंड्रेड है, तो हमें नहीं मालूम पड़ा कौन सा बड़ा नंबर है, तो हम आगे वाला देख रहे हैं। देखो इसके पास थर्टी फाइव है, इसके पास फिफ्टी थ्री है, मतलब ये वाला छोटा है। ओके चलो अभी मैंने आपको बताया था ना बच्चों पिछले वीडियोस में कैसे आपको पता लगाना है कौन सा नंबर बड़ा है। देखो देखो मैं आपको समझाता हूँ। देखो यहाँ पे आपके पास समझ लो ये वाला नंबर है टू हंड्रेड एंड थर्टी फाइव और ये वाला नंबर है टू हंड्रेड एंड फिफ्टी थ्री। अभी अगर आपको जानना है दोनों में से बड़ा कौन सा है ना, पहले डिजिट चेक करो। देखो कितने डिजिट है इसमें, वन टू थ्री, इसमें कितने डिजिट है, वन टू थ्री, दोनों में थ्री डिजिट है, मतलब डिजिट दोनों के सेम है। अगर ना ये दोनों नंबर में से किसी के पास कम डिजिट रहते, टू रहते या वन रहते तो वो नंबर छोटा होता, लेकिन डिजिट सेम है, मतलब नंबर के डिजिट सेम है। तो अब हमें क्या करना है, पहला नंबर चेक करो। इसका पहला नंबर क्या है, टू है, इसका पहला नंबर क्या है, टू है, दोनों का टू है, तो बड़ा कौन सा हुआ, कोई नहीं हुआ बच्चों, दोनों का पहला नंबर बराबर है। अब दूसरे नंबर पे चलो, दूसरा नंबर क्या है, इसका थ्री है, इसका क्या है, फाइव है, तो कौन सा बड़ा है बच्चों, थ्री बड़ा है कि फाइव, फाइव बड़ा है, मतलब क्या हुआ, ये वाला नंबर बड़ा है। ठीक है, ऐसे आपको पता लगाना है कौन सा नंबर बड़ा है। ओके चलो आगे चलते अभी। ताई वेरी गुड। अब देखो ताई क्या बोली है कि बहुत ही अच्छे, क्योंकि सलमा ने अच्छे से बताया है, सलमा टोनी सब लोग ने अच्छे से बताया है कैसे करना है, तो ताई लोग को बोली है कि बहुत अच्छा। अब देखो नंदू क्या बोल रहा है, instead of making all the numbers from the given digits couldn't we make the biggest and the smallest number straight away. अब देखो बच्चों नंदू क्या बोल रहा है कि इतने सारे नंबर बना के फिर उसमें से सबसे बड़ा नंबर निकालो, उसके बाद उससे, उसमें से सबसे छोटा नंबर निकालो, इससे अच्छा इससे अच्छा हम ऐसा नहीं कर सकते कि डायरेक्ट हम इन तीनों नंबर से का इस्तेमाल करके सबसे बड़ा नंबर बना दे और इस नंबर का, इन तीनों का नंबर इस्तेमाल करके सबसे छोटा नंबर बना दे। ये सब क्या करने की ज़रूरत है कि हम पहले लिखे इतने सारे नंबर, उसके बाद उसमें से एक सबसे बड़ा ढूंढे, फिर सबसे छोटा ढूंढे। वो बोल रहा है इससे अच्छा हम इन्हीं नंबर्स का इस्तेमाल करके सबसे बड़ा और सबसे छोटा नंबर बना दे, खत्म। तो अब देखो अब ताई क्या बोल रही है, जब नंदू ने ऐसा बोला तो ताई नहीं, देखो टोनी क्या बोल रहा है, yes of course the biggest number will have the biggest digits in the hundred place. Tony क्या बोल रहा है कि हाँ बेशक हम ऐसा कर सकते हैं और जो सबसे बड़ा नंबर रहेगा तो उसके जो हंड्रेड प्लेस रहेगी ना, जो सौ वाली जगह रहेगी ना, वहां पे सबसे बड़ा नंबर होगा। ठीक है, अब देखो टोनी आगे क्या बोला, then to make the bigger number from the remaining two digits we put the bigger digit in the tens place. अब देखो, अब टोनी क्या बोल रहा है कि हम देखो 100 की जगह पे सबसे बड़ा वाला नंबर रखेंगे, उसके बाद हम क्या करेंगे, जो आगे वाला नंबर रहेगा टेंस प्लेस में वहाँ पे भी हम बड़ा नंबर रखेंगे। जो तीन नंबर है हमारे पास, हंड्रेड प्लेस में सबसे बड़ा और टेंस प्लेस में बाकी के जो दो बचे हैं उससे, उसमें से जो सबसे बड़ा रहेगा। मैं आपको बताता हूँ, देखो आपके पास समझ लो टू, थ्री और फाइव है, ठीक है। अभी हमें इन नंबर्स का इस्तेमाल करके सबसे बड़ा नंबर बनाना है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इन तीनों नंबर में से सबसे बड़ा नंबर कौन सा है वो आप देखो, कौन सा है, फाइव है। टू, थ्री और फाइव, दो, तीन, पाँच में सबसे बड़ा क्या रहता है बच्चों, पाँच बड़ा रहता है ना, तो पहले हम पाँच लिख देंगे, फाइव। अब इसके बाद हमारा ये वाला हो गया, ठीक है। अब बचता है टू और थ्री, और टू और थ्री में से कौन सा बड़ा है बच्चों आप बताओ, बिल्कुल सही बच्चों, थ्री बड़ा है। दो रुपये ज्यादा है कि तीन रुपये ज्यादा है, तीन रुपये ज्यादा है ना, तो वही थ्री बड़ा है, तो आप थ्री लिख दो। अब कौन सा बचता है, टू, लास्ट में टू बचता है तो आप लास्ट में टू लिख दो। तो मतलब ये हुआ कि हम इन नंबर्स का इस्तेमाल करके जो सबसे बड़ा नंबर बना सकते हैं वो ये है, ठीक है। और आपको सबसे छोटा नंबर लिखना है ना, तो क्या करना है बच्चों, इसका उल्टा लिखना है। सबसे पहले इनमें से सबसे छोटा कौन सा वो देखो, सबसे छोटा नंबर कौन सा है, टू, थ्री और फाइव में से बच्चों टू सबसे छोटा है ना, दो सबसे छोटा है ना, दो, तीन और पांच में दो सबसे छोटा है, तो सबसे पहले आप टू लिख दो। अब हमारा ये टू हो गया, बचता है थ्री और फाइव। थ्री और फाइव में कौन सा छोटा है बच्चों, थ्री छोटा है ना बच्चों, तो आप क्या लिख दोगे, आप यहां पे लिख दोगे थ्री। अब देखो, अब बचता है आखिरी में हमारा फाइव, तो आप फाइव लिख दो। ये हमें मिला सबसे छोटा नंबर, ये हमें मिला सबसे बड़ा नंबर। इस तरीके से आप सबसे छोटा सबसे बड़ा नंबर बना सकते हो। ओके, चलो अभी आगे चलते हैं। आगे देखो आपको क्या है। अब देखो सोनू क्या बोल रहा है, सोनू बोल रहा है, देखो यहाँ पे सोनू क्या बोल रहा है, so to make the biggest number write the digits in the descending order. In our example the biggest number is five hundred, hundred and thirty two. अब देखो सोनू क्या बोल रहा है, तो इसलिए हमें जब सबसे बड़ा नंबर बनाना होगा इन नंबर्स का इस्तेमाल करके, तो हमें क्या करना है, नंबर को डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। मतलब बच्चों कि सबसे पहले हमें सबसे बड़ा नंबर लिखना है, उसके बाद उससे छोटा लिखना है और उसके बाद उससे छोटा लिखना है। जैसे हमने यहाँ पे लिखा है, सबसे पहले सबसे बड़ा, उसके बाद इससे छोटा वाला जो नंबर है, मतलब फाइव से छोटा कौन सा है यहाँ पे, थ्री है, और थ्री से छोटा कौन सा है, टू है, तो ऐसे लिखना है। ओके, अब देखो आगे क्या है, सलमा क्या बोल रही है। अब सलमा बोल रही है I will say how to make the smallest number from the given digits. Salma बोल रही है कि अब मैं बताऊंगी कि वो जो नंबर हमें दिया गया उसका इस्तेमाल कर-, करके सबसे छोटा नंबर कैसे बनाना है। सलमा क्या बता रही है देखो, write the smallest digit in the hundred place and biggest digit in the unit place.
देखो अब सलमा क्या बोली है, कैसे हम सबसे छोटा नंबर कैसे बनाएंगे इन नंबर्स का इस्तेमाल करके। ये तीनों का क्या करना है, जो सबसे छोटा नंबर रहेगा वो सबसे पहले लिखेंगे और जो सबसे बड़ा नंबर रहेगा उसको सबसे आखिरी में लिखेंगे और जो बचा वाला रहेगा उसको बीच में लिख दे-, लिख देंगे, जो बचा हुआ रहेगा, ठीक है। सलमा ऐसे बता रही है। देखो सलमा आगे क्या बोल रही है, the remaining digit goes in the tens place. Salma क्या बोल रही है, जो बचा हुआ नंबर है वो टेंस प्लेस में मतलब बीच में चला जाएगा। अब देखो आगे क्या है, it means that if you write the given digits in the ascending order we get smallest 3 digit number. Salma क्या बोल रही है कि इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम नंबर्स को कैसे लिखेंगे, सबसे पहले सबसे छोटा, उसके बाद उससे बड़ा, उसके बाद उससे बड़ा, अगर ऐसे लिखेंगे तो हमें सबसे छोटा नंबर मिलेगा। क्या है, हियर इट्स 235 जो हमने बच्चों निकाला था। देखो 235 हमने निकाला था, वही सलमा बोल रही है कि सबसे छोटा है। मैंने बच्चों जैसे आपको बताया आप उस तरीके से करो, एकदम आसानी से कर सकते हो, ठीक है। चलो अभी आगे देखते हैं। अब देखो सलमा ने बता दिया, अब सोनू क्या बोल रहे हैं, suppose there is a zero given. Sonu बोल रहे हैं कि मान लो अगर एक जीरो दिया हुआ है, शून्य दिया हुआ है, do we still do the same. Sonu क्या बोल रहे हैं, क्या हम तब भी वैसा ही करेंगे? बच्चों आपको एक यहाँ पे बहुत ध्यान देने वाली बात आई है, अगर जीरो आएगा तो आपको क्या करना है, देखो मैं आपको बताता हूँ। देखो ताई क्या बोल रही है, no if you do that will get a 2 digit number and not a 3 digit number. ताई क्या बोल रही है कि नहीं, अगर हमारे पास जीरो है, जीरो अगर हमें समझ लो 3 नंबर दिया गया, यहाँ पे मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ, 0 3 5 हमें ये दिया गया है और हमें स्मॉलेस्ट 3 डिजिट नंबर बनाना है, ठीक है। हम क्या करेंगे, सोचेंगे कि हमें पहले क्या कर-, करना है, सबसे छोटा सबसे पहले लिखना है, उसके बाद उससे बड़ा, उसके बाद उससे बड़ा। तो आप क्या करोगे, अगर 0 पहले लिख दोगे, उसके बाद उससे बड़ा कौन सा है आप 3 लिख दोगे, उससे बड़ा कौन सा 5 लिख दोगे। अब बोलोगे ये हमें मिल गया 3 डिजिट स्मॉलेस्ट नंबर। गलत है बच्चों, ये बन जाएगा 2 डिजिट, क्योंकि 0 की कुछ वैल्यू नहीं रहती है। अगर आप 0 सबसे पहले लिखोगे, आपको 0 सबसे पहले नहीं लिखना है, ओके। इस केस में बच्चों आपको 0 बीच में लिखना है, आपको 0 को छोड़ के ये दोनों नंबर में से जो सबसे छोटा है वो पहले लिखना है। कौन सा है, 3, उसके बाद आप 0 लिख दो और उसके बाद आप 5 लिख दो, ऐसे आपको करना है, ठीक है, ओके। और बिगेस्ट डिजिट में बच्चों, मतलब जब आपको सबसे बड़ा नंबर बनाना रहेगा तो आप वही कर सकते हो। क्या करना है, सबसे बड़ा नंबर सबसे पहले, उसके बाद उससे छोटा मतलब 3, उसके बाद उससे छोटा। सबसे बड़ा नंबर बनाने के लिए आपको सेम फॉलो करना है, लेकिन छोटा बनाते समय आपको याद रखना है कि 0 आपको पहले नहीं लिखना है। 0 के अलावा जो 2 नंबर से छोटा र-, नंबर रहेगा वो आपको पहले लिखना है, ओके। आई होप आपको समझा होगा। आगे चलते हैं।
Let's take five zero and two. अब देखो ताई समझा रही है बच्चे लोग को, जैसे मैंने मैंने आपको समझाया ना, वैसे ताई समझा रही है कि चलो हम पाँच, शून्य और दो लेते हैं। If there is a zero in the hundred place we get the number zero two zero zero twenty five. देखो ताई क्या बोली है कि अगर हम सबसे पहले जीरो लिख देंगे तो हमें सिर्फ ट्वेंटी फाइव मिलेगा और या तो हमें क्या मिलेगा, फिफ्टी टू मिलेगा। अब ताई क्या बोल रही है, but these can be written as twenty five and fifty two in two digits. अब ताई क्या बोल रही है कि हम इन नंबर्स को 25 और 52 लिख सकते हैं क्योंकि जीरो की कुछ वैल्यू नहीं रहती है, अगर जीरो हम पहले ही लिख देंगे तो, तो ये टू डिजिट नंबर बन जाएगा। So they are really two digit number. ताई क्या बोल रही है, तो वो टू डिजिट नंबर बन जाएंगे। अब देखो नंदू क्या बोल रहे हैं, so if a zero is given let's put the smaller non zero number in the hundred place. Nandu क्या बोल रहा है कि अगर हमें जीरो दिया गया है तो हमें क्या करना है, जीरो के अलावा जो बाकी नंबर से सबसे छोटा नंबर रहेगा वो हमें सबसे पहले लिखना है, हंड्रेड प्लेस में मतलब सबसे पहले लिखना है, ठीक है। नंदू, नंदू ऐसा बोल रहा है। सलमा क्या बोल रही है, then will write zero in the tens place and the remaining digits in the unit place. Salma क्या बोल रही है, तो हम क्या करेंगे, सब सबसे पहले जीरो के अलावा जो सबसे छोटा नंबर है वो लिखेंगे, उसके बाद हम जीरो लिखेंगे और उसके बाद बाकी का जो नंबर एक बचा है वो लिखेंगे। ताई क्या बोली है, yes, so the smallest three digit number from the digits five zero and two is two hundred and five. अब ताई क्या बोल रही है कि हाँ, इसका मतलब ये हुआ कि इन डिजिट्स का इस्तेमाल करके जो सबसे छोटा नंबर बनेगा वो है टू हंड्रेड एंड फाइव। कैसे बच्चों, देखो मैं आपको बताता हूँ, ये हमारे पास फाइव जीरो और टू है, तो इससे सबसे छोटा नंबर बनाना है। तो आपको मैंने क्या बताया था, सबसे छोटा नंबर बनाने के लिए क्या करना है आपको, सबसे पहले सबसे छोटा नंबर आपको स्टार्टिंग में लिखना है, शुरू में लिखना है, सबसे पहले लिखना है। तो सबसे छोटा नंबर क्या है बच्चों, जीरो है। लेकिन नहीं, मैंने आपको बताया ना, थ्री डिजिट नंबर बनाने के लिए हमें जीरो सबसे पहले नहीं लिखना है। इसके अलावा ये दोनों में से सबसे छोटा नंबर कौन सा है, फाइव और टू में से टू सबसे छोटा है, और इसके बाद हम जीरो लिख देंगे और लास्ट में हमारा बचा हुआ फाइव लिख देंगे। तो ये हमें मिल गया सबसे छोटा नंबर। ओके, चलो अभी आगे देखते हैं क्या है। अब देखो आपको यहाँ पे क्या बोला है, make the biggest and the smallest three digit numbers using the given digits. यहाँ पे क्या बोला गया है कि इन नंबर्स का, इन डिजिट्स का इस्तेमाल करके ये जो आपको दिए गए हैं सबसे बड़ा और सबसे छोटा नंबर बनाओ। तो बच्चों ये कैसे बनाना है मैं आपको लिख के बताता हूँ, आप भी पेंसिल और बुक लेकर बैठ जाओ, आप भी लिख लो। ओके, चलो मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने आपके लिए लिख के रखा है। तो बच्चों देखो ये सब मैंने लिख के रखा है, देखो यहाँ पे नोटबुक में देखो, ये देखो यहाँ पे है आपको, ठीक है। पहला क्वेश्चन देखो आपको क्या है, पहले आपको क्या दिया नाइन फोर सिक्स, तो देखो यहाँ पे भी है नाइन फोर सिक्स, उसी तरीके से आगे वाला भी मैंने लिखा है। तो देखो आपको क्या करना है, आपको क्या बोला गया, सबसे पहले सबसे बड़ा नंबर उससे बनाओ और उसके बाद सबसे छोटा नंबर बनाओ, थ्री डिजिट नंबर, ठीक है। तो हम क्या करेंगे बच्चों, देखो अभी हम बना-, बनाएंगे biggest three digit number nine four six का इस्तेमाल करके, यूज करके। तो जब हमें बिगेस्ट थ्री डिजिट नंबर बनाना है ना बच्चों, तो हमें क्या करना है, हमें सब, देखो हमें क्या यहाँ पे बोला कि सबसे बड़ा नंबर बनाओ इन तीनों का इस्तेमाल करके। तो क्या करना है हमें, इन तीन नंबर में से, इन तीन डिजिट में से सबसे बड़ा नंबर कौन सा है? देखो नाइन फोर सिक्स, इसमें से सबसे बड़ा क्या है? नौ चार छह में सबसे बड़ा क्या है बच्चों? बिल्कुल सही, नाइन सबसे बड़ा है, तो हम नाइन लिख देंगे सबसे पहले। ओके, अब हमारा बचता है बच्चों फोर और सिक्स। तो फोर और सिक्स में से कौन सा सबसे बड़ा है बच्चों बताओ आप? फोर बड़ा है कि सिक्स बड़ा है? बिल्कुल सही बच्चों, सिक्स बड़ा है। तो हम क्या करेंगे, अगला नंबर हम लिख देंगे सिक्स। अब देखो हमारा बचता है आखिरी में फोर, तो हम यहाँ पे फोर डाल देंगे। तो इसका मतलब ये हुआ बच्चों कि इन तीन नंबर्स का इस्तेमाल करके जो सबसे बड़ा नंबर बना है वो हमारा है नाइन हंड्रेड एंड सिक्सटी फोर। ठीक है, अब देखो बच्चों, अब हमें क्या बोला है, स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर, मतलब हमें इन तीन नंबर का इस्तेमाल करके सबसे छोटा नंबर बनाना है। तो हम क्या करेंगे, अब हम जैसे इसमें हम क्या किए थे, सबसे बड़ा नंबर सबसे पहले लिखे थे, उसके बाद दोनों बचे हुए नंबर्स में से जो बड़ा है वो हम लिखे, उसके बाद आखिरी वाला नंबर हम लास्ट में लिख दिए। हमें सबसे छोटा नंबर बनाते समय क्या करना है, सबसे छोटा नंबर सबसे पहले लिखना है। इन तीनों में से कौन सा छोटा है बताओ? नाइन फोर सिक्स में कौन सा सबसे छोटा है? बिल्कुल सही बच्चों, फोर सबसे छोटा है। नौ चार छह में से सबसे छोटा चार होता है, तो हम फोर सबसे पहले लिख देंगे। उसके बाद हमारा ये फोर हो गया, ठीक है, फोर हो गया। अब बचता हमारा कौन सा है, नाइन और सिक्स। तो बच्चों देखो ये दोनों नंबर में से कौन सा बचा है, नाइन और सिक्स। कौन सा छोटा है बच्चों? ना, नाइन और सिक्स में से कौन सा छोटा है? सिक्स छोटा है। तो आप क्या करोगे, सिक्स लिख दोगे, बाद उसके बाद वाला नंबर बचता हमारा नाइन, तो नाइन आप यहाँ पे लिख दो। ओके, और बच्चों अगर आपको आसान तरीके से देखना है ना, मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ इसको लिखने की। सबसे बड़ा नंबर आपने लिखा nine hundred hundred and sixty four, तो क्या करने का मालूम, इसका उल्टा यहाँ पे लिख देने का। जैसे कि यहाँ पे फोर जो आखिरी में ना सबसे पहले लिख देने का, उसके बाद वाला यहाँ पे और सबसे पहला वाला लास्ट में, तो हमारा सबसे छोटा नंबर मिल जाता है। ओके, अगर आपको ये तरीका आसान लगे आप ऐसे भी कर सकते हो। अगला नंबर देखो आपको क्या है, सेवन जीरो फोर। अब इसका इस्तेमाल करके हमें क्या करना है, बिगेस्ट थ्री डिजिट नंबर, मतलब कि सबसे बड़ा तीन डिजिट वाला नंबर। तो हम क्या करेंगे, सबसे बड़ा नंबर बनाना है तो बच्चों क्या, सबसे पहले सबसे बड़ा नंबर आएगा। तो, तो देखो बच्चों इन तीनों नंबर में से सबसे बड़ा नंबर कौन सा है वो हमें सबसे पहले लिखना है। तो देखो सेवन जीरो फोर, तो इन तीनों नंबर में सबसे बड़ा कौन सा है, सात शून्य और चार में से सात, आ, तो देखो सबसे बड़ा कौन सा है आप बताओ, सेवन सबसे बड़ा है ना। ओके, क्योंकि फोर देखो छोटा है, जीरो तो सबसे छोटा है इसमें, और सेवन सबसे बड़ा है, तो हम सबसे बड़ा नंबर सबसे पहले लिख देते हैं सेवन। अब देखो जीरो और फोर में कौन सा बड़ा है बच्चों आप बताओ, फोर बड़ा है तो हम फोर लिख देंगे, लास्ट में हमारा बचता है जीरो, उसको हम यहाँ पे लिख देंगे। तो ये हमें मिल गया है इसका सबसे बड़ा नंबर, ये तीनों नंबर का इस्तेमाल करके क्या है सेवन हंड्रेड एंड फोर्टी। अब बच्चों देखो हमें इन तीनों नंबर का इस्तेमाल करके सबसे छोटा नंबर लिखना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, देखो बच्चों, यहाँ पे आप उल्टा नहीं लिख सकते क्योंकि जीरो सबसे पहले हम नहीं लिख सकते हैं। हमें क्या करना है, सबसे छोटा नंबर तो ये तीनों में से लिखना है, लेकिन जीरो को छोड़ के इन दोनों नंबर में से सबसे छोटा कौन सा है, सेवन और फोर में छोटा कौन सा है? बिल्कुल सही बच्चों, फोर छोटा है। तो हम सबसे पहले फोर लिखेंगे, उसके बाद हम जीरो लिख देंगे और लास्ट में सेवन लिख देंगे। ओके, जब सबसे छोटा आप नंबर लिखोगे ना बच्चों, उसमें क्या होता है, जो सबसे बड़ा नंबर है तो सबसे आखिरी में आता है और सबसे छोटा वाला नंबर सबसे पहले आता है। लेकिन यहाँ पे सबसे छोटा नंबर जीरो है तो हम जीरो सबसे पहले नहीं लिख सकते, उसके लिए हमें फोर लिखना पड़ा। ओके, आई होप आप समझ गए होंगे। आगे चलो, अब यहाँ पे देखो थर्ड में आपको क्या है, थ्री नाइन फाइव। अब देखो बच्चों, इन तीनों नंबर का इस्तेमाल करके हमें क्या करना है, बिगेस्ट थ्री डिजिट नंबर, मतलब कि सबसे बड़ा तीन डिजिट वाला नंबर हमें लिखना है। ओके, तो हम क्या करेंगे इसके लिए, सबसे पहले सबसे बड़ा नंबर लिखेंगे। तो ये थ्री नाइन फाइव, ये तीनों में से सबसे बड़ा नंबर क्या है बच्चों, तीन नौ और पांच में से सबसे बड़ा नौ है ना बच्चों, ठीक है। तो हम सबसे पहले लिखेंगे नाइन, तो नाइन लिख देते हैं। उसके बाद हमारा बचता कौन सा, ये वाला हो गया। अब ये दो नंबर बचता है थ्री और फाइव। तो थ्री और फाइव में सबसे बड़ा कौन सा है बच्चों, फाइव बड़ा है। ओके, तो हम फाइव लिख देंगे और हमारा आखिरी में बचता है थ्री, सबसे आखिरी में हम थ्री लिख देंगे। ओके, अब देखो अभी हमें क्या करना है, स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर, मतलब कि इन तीनों नंबर का इस्तेमाल करके हमें सबसे छोटा, सबसे छोटा थ्री डिजिट नंबर बनाना है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले सबसे छोटा नंबर, इन तीनों में सबसे छोटा कौन सा है बच्चों। अब देखो बच्चों यहाँ पे जीरो नहीं है, तो हम क्या करेंगे, हम उल्टा लिख सकते हैं, थ्री सबसे पहले, उसके बाद फाइव, उसके बाद नाइन। ये नंबर का उल्टा लिखोगे ना सबसे छोटा मिल जाएगा। अगर आपको ये, ये तरीका नहीं अच्छा लगता है तो देखो ऐसे आप कर सकते हो, थ्री नाइन फाइव में सबसे छोटा कौन सा है, थ्री सबसे छोटा है, तो हम सबसे पहले थ्री लिख देंगे। अब देखो बचता है नाइन और फाइव, नाइन और फाइव में सबसे छोटा कौन सा है बच्चों, सबसे छोटा है फाइव, तो हम सबसे पहले उसके बाद वो लिख देंगे फाइव, आखिरी में हमारा बचता है नाइन, तो हम यहाँ पे नाइन लिख देंगे। ओके, अभी देखो नेक्स्ट नंबर क्या है आपका, एट फाइव नाइन। अब देखो बच्चों अभी हमें क्या करना है, इन तीनों नंबर का इस्तेमाल करके बिगेस्ट थ्री डिजिट नंबर बनाना है, मतलब कि सबसे बड़ा तीन अंकों वाला नंबर, तीन डिजिट वाला नंबर। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले सबसे बड़ा नंबर, उसके बाद उससे छोट, उससे, उसके बाद उससे छोटा, उसके बाद उससे छोटा। तो इन तीनों नंबर में सबसे बड़ा कौन सा है बच्चों, एट फाइव नाइन में से। मतलब आपके पास आठ रुपए हैं, आपके एक दोस्त के पास पांच रुपए हैं और एक और दोस्त के पास नौ रुपए हैं। तो सबसे ज्यादा पैसे किसके पास हुए, जो दोस्त के पास नौ रुपए हैं, ठीक है। मतलब इन नंबर में हमारा सबसे बड़ा है नाइन, तो सबसे पहले हम लिख देंगे नाइन। अब बचता हमारा एट और फाइव। एट और फाइव में बड़ा कौन सा है बच्चों बताओ, बिल्कुल सही एट बड़ा है, तो हम उसके बाद लिख देंगे एट। आखिरी में हमारा बचता है फाइव, तो इसको हम आखिरी में लिख देंगे फाइव। अब आपको लिखना है स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर, मतलब कि सबसे छोटा तीन अंकों वाला नंबर। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम सबसे पहले सबसे छोटा नंबर लिखेंगे। तो इन तीनों में सबसे छोटा कौन सा है? एट, फाइव, नाइन में सबसे छोटा नंबर कौन सा है बच्चों बताओ? सबसे छोटा है फाइव। हाँ फाइव है ना, तो सबसे पहले हम लिख दिए फाइव। बचता अब हमारा नाइन और एट, नाइन और एट। अब देखो बच्चों, अब नाइन और एट में कौन सा छोटा है? एट छोटा है ना, तो हम लिख देंगे यहाँ पे एट। आखिरी में बचता है हमारा नाइन, तो हम सबसे लास्ट में नाइन लिख देंगे। या तो देखो आप उल्टा भी लिख सकते हो फाइव एट नाइन, तो देखो यहाँ पे हम फाइव एट नाइन, तो हमें सबसे छोटा नंबर मिल जाएगा। ओके, चलो अभी आगे बढ़ते हैं। अच्छे से समझा आपको, अगर नहीं समझा तो आप वीडियो पीछे करके वापस देख लो, तब तक हम आगे करते हैं। चलो अभी तो बच्चों चलो अभी हम आगे देखते हैं, आगे हमें क्या दिया गया है। अगले पेज पे चलते हैं। यहाँ पे देखो, अब देखो यहाँ पे हमें है the expanded form of a number. Expanded form क्या होता है बच्चों? किसी भी नंबर को खोल कर लिखना, ठीक है, बड़ा करके लिखना। ओके, वो कैसे होता है, किस तरीके से लिखते हैं, वो हम देखते हैं। यहाँ पे देखो, यहाँ पे ताई, ताई क्या बोल रही है, बोल रही है how many hundreds, how many tens and how many units are there in 824। ताई क्या पूछ रही है कि इस नंबर में कितने सौ और कितने टेंस और कितने यूनिट है, वो आपको ताई बताने बोल रही है। अब देखो ताई ने पूछा है वो सवाल, तो देखो जो ताई के साथ बच्चे हैं तो वो क्या बता रहे हैं। देखो सोनू, सोनू क्या बोल रहा है, 824 मीन्स 8 हंड्रेड्स 2 टेंस 4 यूनिट्स। देखो बच्चों 824 ये है आपका, ठीक है। यहां पे हम कैसे लिखते हैं, यूनिट 10 100 ऐसे होता है। तो ताई ने पूछा कि बताओ इसमें कितने हंड्रेड, कितने टेन, कितने यूनिट है। तो देखो ये हंड्रेड के नीचे कितना है, एट है, मतलब 800 हुआ। और टेन के नीचे कितना है, टू है, मतलब टू टेंस हुए। और यूनिट के नीचे कितना है, फोर है, मतलब फोर यूनिट हुआ, ठीक है। ऐसे बताना है। अब आगे देखो टोनी क्या बोल रहा है, this means 824 is equal to 800 plus 20 plus 4। अब देखो टोनी क्या बोले, इसका मतलब क्या हुआ, देखो आपके पास 824 है ना, तो टोनी ने क्या किया, सबसे पहले 8 लिखा, उसके आगे जितने नंबर है उतने जीरो डाल दिए, कितने, एक दो, तो देखो दो जीरो डाल दिए। फिर प्लस दूसरा नंबर टू है, उसके आगे कितना नंबर है, एक नंबर है, तो टू लिख के उसने एक जीरो डाल दिया, ट्वेंटी हो गया। आखिरी में बचता है एक नंबर फोर, उसने प्लस करके फोर लिख दिया, उसके आगे कुछ भी नहीं है तो इसके आगे भी कुछ भी नहीं आएगा। ओके, अब देखो आगे नंदू क्या बोल रहा है, नंदू क्या बोल रहा है, by the same method how to write 203। अब नंदू क्या पूछ रहा है कि उसी सेम तरीके से 203 कैसे लिखा जाता है। अब नंदू पूछ रहे हैं, तो देखो सलमा क्या बोल रही है, 203 is equal to 200 plus 3। बच्चों देखो आप सोच रहे होगे कि यहाँ पे टू लिखा और उसके आगे कितने नंबर है, एक दो, तो दो जीरो डाला। उसके बाद ये वाला जीरो हमने छोड़ क्यों दिया, डायरेक्ट थ्री क्यों लिखा, क्योंकि बच्चों देखो जीरो की कुछ भी वैल्यू नहीं रहती है, तो अगर आप चाहो जीरो नहीं लिखो तो भी चलेगा, डायरेक्ट आप ये वाला नंबर लिख दो। लेकिन अगर आप लिखना चाहते हो तो लिख भी सकते हो और रॉन्ग नहीं होगा, ठीक है। अब देखो ताई क्या बता रही है, that is right of course. ताई बोल रही है कि जो सलमा ने बताया ये सही है, बेशक ये सही है।
But it is better to write expanded form as 203 is equal to 200 plus 0 plus 3। देखो अब ताई क्या बोल रही है कि लेकिन अगर आप ऐसे लिखोगे वो ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है बच्चों। देखो ये जो, जो 203 है, आप अगर चाहो तो ऐसे भी लिख सकते हो, लेकिन ये जो तरीका है, अभी देखो आप छोटे क्लास में हो तो ये तरीके से आप लिखोगे वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ओके, कैसे आपको लिखना है, 2 लिखना है, उसके आगे कितने नंबर है, 2 नंबर है, तो आप आगे 2 जीरो डाल दो, प्लस आप करो, बीच में 0 जो बचा है वो लिख दो आप, उसके बाद 3 लिख दो। ओके, अब देखो ताई क्या बोले, because it tells us clearly the digits in the 100 place. ताई क्या बोल रही है कि इससे हमें ये मालूम पड़ता है अच्छे से कि 100 प्लेस में कितने डिजिट हैं, टेंस एंड यूनिट्स प्लेस, और टेंस में कितने डिजिट है और यूनिट में कितने डिजिट है वो हमें पता चलता है। अब देखो आगे क्या है, in the same way the expanded form of 80 will be 80 plus 0। अब ताई क्या बोले कि उसी तरीके से अगर 80 का हम एक्सपांडेड फॉर्म मतलब 8 0 80 का एक्सपांडेड फॉर्म लिखेंगे तो क्या रहेगा, पहले देखो 8 हम लिखेंगे, उसके आगे कितना नंबर है, 1 है, तो 1 0 आ जाएगा, प्लस अब देखो 0 बचता है तो हम यहाँ पे 0 लिख देंगे, ये हो गया एक्सपांडेड फॉर्म, ओके 80 का। आगे क्या है, and if you take single digit number 9 its expanded form can only be 9। और ताई क्या बोल रही है, अगर हम सिर्फ 9 लेंगे तो इस, इसका एक्सपांडेड फॉर्म क्या आएगा, 9 ही आएगा, क्योंकि उसके आगे कुछ भी नंबर नहीं है ना, तो 0 नहीं आएगा, सिर्फ 9 आएगा। ओके, ताई वही बता रही है यहाँ पे। अभी देखो आगे हम देखते हैं, आगे आपको क्या है, write the expanded form of the following numbers. मतलब बच्चों ये जो नंबर्स आपको दिए गए हैं इनका एक्सपांडेड फॉर्म लिखो, मतलब इनको खोल कर लिखो या बढ़ा कर लिखो आप बोल सकते हो। कितने हैं देखो, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, टोटल 9 नंबर है। तो बच्चों ये मैंने आपके लिए लिख के रखा है, आप पेंसिल और बुक लेकर बैठ जाओ, आप भी लिख लो। ओके, मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखो बच्चों यहाँ पे मैंने आपके लिए लिख के रखा है, क्या है, write the expanded form of the following numbers, मतलब इन नंबर्स का एक्सपांडेड फॉर्म लिखना है। पहले क्या है, 998। आप देखो टेक्स्ट बुक में देखो आपका क्वेश्चन सेम वही है, क्या है यहाँ पे 998, 34, 80, 287 सब सेम है। देखो क्या आपका 998, इसका एक्सपांडेड फॉर्म कैसे आप लिखोगे, सबसे पहले सबसे पहला वाला नंबर लिखो, क्या है, 9 है, तो यहाँ पे आप 9 लिख दो। उसके आगे कितने नंबर है, 1 2, तो आप 2 0 डाल दो, क्या हो गया 900। फिर आप प्लस डालो, हमने 9 लिख दिया, उसके आगे वाला नंबर क्या है, 9 है, तो ये आप 9 लिखो। उस 9 के आगे कितना नंबर है, एक नंबर है, तो एक 0 डाल दो, ये हो गया हमारा 90। प्लस करो आप, अब देखो यहाँ पे लास्ट में हमारा क्या बचता है, 8, 8 के आगे कोई नंबर है नहीं है, तो आप सिर्फ यहाँ पे 8 लिख दो। ये हो गया एक्सपांडेड फॉर्म 998 का। आगे चलो, अभी आगे आपको क्या है, 34, तो 34 का एक्सपांडेड फॉर्म कैसे आप लिखोगे, सबसे पहले 3 लिखो, ये वाला 3 लिख दिए। अब 3 के आगे कितना नंबर है, एक नंबर है, तो एक 0 आप डाल दो, प्लस करो, उसके आगे कौन सा नंबर है, 4, 4 के आगे 0 है नहीं है, तो सिर्फ आप 4 लिख दो, क्या हो गया 34।
अभी देखो हम थर्ड वाले नंबर पे आते हैं। थर्ड क्या है हमारा? 287 तो इसके लिए हमें क्या करना है? इसका एक्सपांडेड फॉर्म लिखने के लिए सबसे पहले, सबसे पहला वाला नंबर लिखो टू उसके बाद उसके आगे क्या है? दो नंबर है। वन टू तो टू ज़ीरो डाल दो वन टू अब प्लस करो। प्लस करने के बाद उसके आगे कौन सा नंबर है? एट एट के आगे कितना नंबर है? एक नंबर है। तो एट उसके आगे एक नंबर है तो ज़ीरो प्लस करो। अब लास्ट में हमारा बचता है सेवन सेवन के आगे कोई नंबर है? नहीं है। तो सिर्फ़ हम यहाँ पे सेवन लिख देंगे। ओके अब फोर्थ वाले पे आओ, देखो। आपको फोर्थ में क्या है? फोर्थ में आपको है 534 अब इसका एक्सपांडेड फॉर्म लिखने के लिए हमें क्या करना है? सबसे पहले पहला नंबर कौन सा? फाइव है। यहाँ पे आप फाइव लिख दो। उसके बाद को कितने ज़ीरो है देखो? वन टू तो आप यहाँ पे दो ज़ीरो डाल दो। वन टू प्लस करो। फाइव हो गया हमारा, उसके आगे देखो थ्री है। तो थ्री लिखो यहाँ पे आप। उसके आगे कितना नंबर है? एक नंबर है। फोर सिर्फ़ एक नंबर है। तो यहाँ पे ज़ीरो डाल दो एक। फिर प्लस करो। लास्ट में हमारा क्या बचता है? फोर। उसके आगे कोई नंबर है? नहीं है। तो हम सिर्फ़ यहाँ पे फोर लिख देंगे। ये हो गया हमारा एक्सपांडेड फॉर्म 534 का। अगले नंबर पे आओ। फिफ्थ पे क्या है आपको? 76 तो 76 का एक्सपांडेड फॉर्म कैसे लिखेंगे? सबसे पहला नंबर कौन सा है? सेवन। तो यहाँ पे आप सेवन डाल दो। कितना नंबर है उसके आगे? एक नंबर है तो एक ज़ीरो डाल दो। प्लस करो। लास्ट में हमारा नंबर क्या है? सिक्स। सिक्स के आगे कोई नंबर है? नहीं है। तो सिर्फ़ यहाँ पे सिक्स डाल दो। अब देखो, सिक्स वाला नंबर हमारे पास क्या है? थ्री हंड्रेड एंड वन। तो थ्री हंड्रेड एंड वन में सबसे पहला नंबर क्या है? थ्री है। तो थ्री आप लिखो, उसके आगे कितने ज़ीरो है? वन टू टू ज़ीरो। तो अब यहाँ पे दो ज़ीरो डाल दो, वन टू। ओके, अब प्लस करो आप। अब देखो उसके आगे क्या है? ज़ीरो है। तो ज़ीरो है यहाँ पे, तो आप देखो चाहिए तो दो ज़ीरो डाल दो, वन टू, या तो एक ही ज़ीरो डालो, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। एक ज़ीरो डाल दो। अब देखो आखिरी में क्या बचता है हमारा? वन। वन के आगे कोई नंबर है? नहीं है। तो आप सिर्फ़ यहाँ पे प्लस वन डाल दो। अब देखो आखिरी में हमारा क्या है? सॉरी सेवेंथ में हमारा क्या है? नाइनटी। नाइनटी एक्सपांडेड फॉर्म कैसे आप लिखोगे बच्चों? सबसे पहले आप नाइन लिखो। नाइन के आगे कितना नंबर है? देखो एक है ज़ीरो, तो आप यहाँ पे एक ज़ीरो डाल दो। प्लस करो, आखिरी में क्या हमारा ज़ीरो है, तो हम यहाँ पे ज़ीरो डाल देंगे। ओके, अब देखो आगे क्या है आपका? अभी देखो हमारा एट्थ में क्या है? फोर्टी फाइव। इसका एक्सपेंडेड फॉर्म कैसे लिखना है? सबसे पहले आप फोर लिखो, सबसे पहले नंबर फोर लिख दो, उसके आगे कितना नंबर है? वन, एक ही नंबर है, तो आप एक ज़ीरो डाल दो। अब देखो प्लस करो, आप प्लस का साइन डालो, प्लस का साइन डालने के बाद अब क्या आगे नंबर क्या है? फाइव है, तो यहाँ पे आप फाइव लिख दो, उसके आगे कुछ भी नहीं है तो सिर्फ फाइव। ये हो गया हमारा फोर्टी और फाइव, फोर्टी फाइव। अब देखो लास्ट में हमारा क्या है? थर्टीन। थर्टीन का एक्सपांडेड फॉर्म कैसे लिखोगे? सबसे पहले नंबर क्या है? वन, तो यहाँ पे आप वन लिखो, उसके आगे कितना नंबर है? सिर्फ एक नंबर है, तो एक जीरो डाल दो। प्लस करो, आखिरी में क्या है? थ्री। थ्री के आगे कोई नंबर नहीं है तो सिर्फ थ्री डाल दो। ठीक है, तो बच्चों ये हमारा हो गया एक्सपांडेड फॉर्म जो हमें नंबर्स दिए गए थे उसके। अब देखो चलो आगे चलते हैं।
अभी देखो बच्चों आगे आपको क्या है, ताई। ताई क्या बोल रही है देखो, ताई बोल रही है कि now can you write the number from its expanded form. क्या आप ताई बोल रही है क्या आप तुम अब, अ, आप एक्सपांडेड फॉर्म से नंबर लिख सकते हो क्या? देखो अभी हमने क्या किया था, ये नंबर का एक्सपांडेड फॉर्म लिखा था, ठीक है। अब क्या करना है हमें, एक्सपांडेड फॉर्म से हमें ऐसा नंबर बनाना है, मतलब छोटा नंबर बनाना है, ओके। तो कैसे करते हैं हम देखेंगे। देखो ताई क्या बोली है, take 500 plus 30 plus 7, this is the expanded form of a number. ताई क्या बोली कि 530 और 7 लो, ये एक्सपांडेड फॉर्म है नंबर का, आपको इसको छोटा करके लिखना है। सलमा क्या बोली, I will try. Salma try करिए, देखो क्या करिए, क्या लिखी है सलमा, 500 प्लस 30 प्लस 7, क्या लिखना है सलमा, 537, ये लिखा सलमा ने। बच्चों देखो इसका सबसे आसान तरीका क्या है मैं आपको बताता हूँ। आपको सबसे बड़ा नंबर देखना है, आपके पास सबसे बड़ा नंबर जो है ना, क्या है आपके पास सबसे पहला वाला 3 डिजिट नंबर है, कितना, यूनिट 10 100। तो आप क्या करो, यूनिट 10 100 ऐसे लिख लो आप। अब देखो आपको एकदम आसानी होगी लिखने में। अब देखो ये देखो ये नंबर कितना डिजिट है, देखो कितना डिजिट नंबर है ये, अ, 1 2 3, मतलब ये 500 है। तो ये हमारे कहाँ पर, कहाँ पर आएगा, देखो यूनिट 10 100, यहाँ पे 100 है, तो हम यहाँ पे 5 लिख देंगे। उसके बाद देखो ये कितना डिजिट है, 1 2, ये 2 डिजिट है, मतलब हमारा 3 कहाँ पे आएगा, यूनिट 10, 10 पे आएगा। तो देखो यूनिट 10 हमारा 3 यहाँ पे आएगा, और लास्ट में हमारा यूनिट पे बचता है 7, तो हम 7 यूनिट के नीचे लिख देंगे। ये 1 डिजिट है ना, यूनिट यहाँ पे आ जाएगा, ओके। इस तरीके से आप एक्सपांडेड फॉर्म से एक नंबर बना सकते हो। अब देखो ताई क्या बोल रही है, वेरी गुड, मतलब कि बहुत ही अच्छा। अब देखो आपको कुछ दिया गया है काम, यहाँ पे क्या है, यहाँ आपको, यहाँ पे आपको क्या है, write the number from its expanded form. मतलब बच्चों कि आपको ये जो एक्सपांडेड फॉर्म दिया गया है इतने सारे, इससे आपको नंबर बनाने हैं। कितने हैं देखो, 1 2 3 4 5 6 7 8, टोटल 8 है। तो बच्चों देखो ये सारा मैंने आपके लिए लिख के रखा है नोटबुक में, आप भी पेंसिल और बुक लेके बैठ जाओ, लिख लो, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखो, ये देखो ये रही नोटबुक, यहाँ पे देखो मैंने आपके लिए लिख के रखा है ये वाले पेज पे, ओके। देखो आपको देखो ये सारे क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन आपको क्या है, 700 प्लस 0 प्लस 5। अब देखो बच्चों आपको क्या करना है, सबसे पहले आप ऐसे लिख लो, चाहिए तो आपको यूनिट, देखो कितना है, 3 डिजिट है ना, यूनिट 10 100, तो आप यहाँ पे यूनिट 10 100। अब देखो यहाँ पे आपको ये क्या है, यूनिट 10 100, 700 है, तो ये 100 कहाँ पे, यहाँ पे देखो यूनिट 10 100 यहाँ पे है, तो हमारा 700 के नीचे आ जाएगा। और हमारा जो ये देखो अब टेंस की जगह क्या है, हमारा 0 है, तो देखो टेंस की जगह हमारा 0 आ जाएगा, और यूनिट की जगह हमारा 5 है, 1 डिजिट है ना, ये यूनिट है, तो हम 5 के नीचे लिख देंगे, ओके।
अगले नंबर पे आओ अभी, आप यहाँ पे वापस यूनिट टेन हंड्रेड लिख दो। अब देखो यहाँ पे हंड्रेड की जगह पे क्या है, यूनिट टेन हंड्रेड क्या है, फोर हंड्रेड है, तो ये हंड्रेड के नीचे फोर आ जाएगा। और देखो ये क्या है आपका सिक्सटी है, देखो यूनिट टेंस मतलब ये टेंस के नीचे हमारा क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। तो यहाँ पे आप सिक्स लिख दो। बचा हमारा क्या आखिरी में सेवन, ये किसके नीचे आएगा, यूनिट के नीचे, ठीक है। इस तरीके से आपको लिखना है। अभी चलो अगले नंबर पे आते हैं। देखो यहाँ पे क्या है हमारा, कितना नंबर है पहला, देखो सबसे बड़ा नंबर कितना डिजिट है, यूनिट टेन हंड्रेड, थ्री डिजिट है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, हम यहाँ पे वापस यूनिट टेन हंड्रेड बना लेंगे। अब देखो सबसे पहला नंबर कौन सा है, यूनिट टेन हंड्रेड, कितना हंड्रेड है, एट हंड्रेड है। तो ये देखो हंड्रेड के नीचे हम एट लिख देंगे। अब देखो टेंस के नीचे जीरो है, यूनिट्स के नीचे भी जीरो है, तो बाकी जो बचा है ये टेंस के नीचे जीरो, यूनिट्स के नीचे जीरो। ओके, चलो अभी आगे वाले नंबर पे चलते हैं। फोर्थ पे क्या है आपको, देखो कितना है, सबसे पहला नंबर कितना डिजिट है, वन टू डिजिट है, मतलब हमें यूनिट और टेन लिखना है, तो हम यहाँ पे यूनिट और टेन लिख देते हैं। तो देखो पहला आपका टेंस के नीचे देखो जो सबसे पहला कितना डिजिट है, वन टू थर्टी है आपका। तो देखो यूनिट टेंस मतलब हमारा टेंस के नीचे ये थ्री आ जाएगा। और देखो यूनिट के नीचे क्या है हमारा नाइन है, तो यहाँ पे नाइन क्या हो गया, थर्टी नाइन। ओके, अब देखो फिफ्थ में आपको क्या है, फिफ्थ में आपको है two hundred plus ten plus one. तो सबसे पहला नंबर कितना डिजिट है, one two three, three digit है, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं, क्या रहेगा, यूनिट टेन हंड्रेड। देखो हंड्रेड की यहाँ पे क्या है, यूनिट टेन हंड्रेड क्या है, टू है, तो ये हम हंड्रेड के नीचे टू लिख देंगे। उसके बाद देखो ये है यूनिट टेन, तो टेंस के नीचे हमारा क्या रहेगा, वन रहेगा। तो देखो ये दो नंबर है ना, एक दो, तो देखो ये फर्स्ट सेकंड, तो ये देखो ये वन आएगा टेंस के नीचे। अब देखो सिंगल नंबर है मतलब क्या है, ये यूनिट्स के नीचे आएगा, तो यूनिट्स के नीचे हमारा जीरो आ जाएगा। ओके, चलो अगले अगले नंबर पे आओ। अभी सिक्स में आओ, देखो सिक्स में आपको क्या है, hundred plus fifty plus zero. तो पहला नंबर देखो कितना है, वन टू थ्री डिजिट है, मतलब क्या हो जाएगा, यूनिट टेन हंड्रेड। यहाँ पे आप यूनिट टेन हंड्रेड लिख दो। अब देखो सबसे पहले क्या है आपका हंड्रेड है, तो हंड्रेड के नीचे क्या आएगा आपका, हंड्रेड प्लेस में क्या वन है, तो यहाँ पे आपका वन आ जाएगा। उसके बाद देखो यूनिट टेन, तो टेंस प्लेस पे क्या आएगा आपका फाइव आएगा। उसके बाद लास्ट में आपके क्या है जीरो है, तो यूनिट्स की जगह आपका जीरो आ जाएगा, ठीक है। अगले नंबर पे आओ, देखो यहाँ पे क्या है फोर्टी प्लस फोर। पहला नंबर कितना डिजिट है, वन टू, मतलब कितना है यूनिट टेन। हमें क्या लिखना है, यूनिट टेंस। तो टेंस की जगह पे क्या है देखो यूनिट टेंस क्या है फोर है, यहाँ पे हम फोर लिख देंगे। और देखो यहाँ पे हमारा जो टेंस यूनिट्स के प्लेस पे क्या है हमारा फोर है, तो यहाँ पे हम फोर लिख देंगे, क्या हो गया फोर्टी फोर। अब देखो हमारा लास्ट में बचता है three hundred plus zero plus six. तो देखो बच्चों ये पहला नंबर कितना डिजिट नंबर है वन टू थ्री, तो मतलब क्या हो गया यूनिट टेन हंड्रेड। तो आप यहाँ पे लिख दो यूनिट टेन हंड्रेड। तो देखो हंड्रेड प्लेस पे कौन सा नंबर है, यूनिट टेन हंड्रेड कितना है, थ्री है, तो यहाँ पे आप थ्री लिख दो। अब देखो यहाँ पे आप लिख दो जीरो, टेंस की जगह पे आपका जीरो है तो आप यहाँ पे लिख दो जीरो, और यहाँ पे आपका यूनिट की जगह पे क्या है, सिक्स है, तो यहाँ पे आप सिक्स लिख दो, क्या हो गया थ्री हंड्रेड एंड सिक्स। ठीक है, तो बच्चों इस तरीके से हमने ये हमारा कर लिया एक्सपांडेड फॉर्म से नंबर बनाने का, आपको ये ध्यान में रखना है। ओके, चलो अभी आगे देखते हैं आगे क्या है हमें। आगे आप देखो यहाँ पे आपको, यहाँ पे भी आपको बताया गया है प्लेस वैल्यू। प्लेस वैल्यू क्या आता है वो आपको पढ़ाया गया है अभी। प्लेस वैल्यू के बारे में देखो क्या बताया, ताई क्या बोली है, tell me of which number is this, is this the expanded form, four hundred plus forty plus seven. तो बच्चों ये इससे क्या नंबर बनेगा, देखो हमारा क्या है यूनिट टेन हंड्रेड है, तो हंड्रेड की जगह पे फोर आएगा, टेंस की जगह पे फोर आएगा, मतलब देखो ये हंड्रेड की जगह पे फोर, फिर टेंस की जगह पे फोर, फिर यूनिट की जगह पे सेवन, क्या हो गया four hundred and forty seven, ये नंबर है। तो देखो नंदू क्या बोल रहा है, easy four hundred and forty seven ये नंबर बनेगा इस एक्सपांडेड फॉर्म से। अब देखो सलमा क्या बोल रही है, that's funny, first we used digit four for hundred, then we use it for forty. देखो सलमा क्या बोल रही है कि ये कितना फनी है कि पहले हमने फोर, हमने फोर हंड्रेड की जगह यूज किया, फिर आगे उसे हमने टेंस की जगह पे यूज किया फोर को। देखो यहाँ पे हंड्रेड की जगह पे भी फोर है, टेंस की जगह पे भी फोर है। अब देखो ताई क्या बोल रही है, you must remember that the place of a digit determines its value. अब देखो ताई क्या बोल रही है कि वो जो नंबर की जो प्लेस रहती है ना वो उसकी वैल्यू बताती है। अगर समझ लो ये फोर हंड्रेड की जगह तो ये क्या हो गया, फोर हंड्रेड हो गया। यही फोर अगर यहाँ पे है तो इसकी वैल्यू क्या हो गई, फोर्टी हो गई, चालीस हो गई। देखो यूनिट टेन हंड्रेड, देखो एक यहाँ पे फोर है, एक यहाँ पे फोर है, तो देखो ये हंड्रेड के नीचे फोर है तो ये चार सौ हो गया। अगर वही फोर यहाँ पे है तो उसकी वैल्यू चालीस हो गई। तो आपको ध्यान में रखना है कौन सा फोर कहाँ पर है, इससे हमें प्लेस वैल्यू मालूम पड़ती है। आगे क्या देखो, the value of four in the hundred place is four hundred, but the value of four in the tens place is forty. ताई देखो वही बता रही है कि फोर अगर यहाँ पे हंड्रेड के नीचे है तो वो फोर हंड्रेड हो गया, मतलब चार सौ हो गया। अगर वही फोर यहाँ पे है ये टेंस के नीचे तो उसकी वैल्यू फोर्टी हो गई, मतलब चालीस हो गई। ठीक है, आगे देखो क्या है, the seven in the unit place is equal to just seven. ताई क्या बोल रही है कि जो सेवन है यूनिट प्लेस में उसकी वैल्यू सेवन ही है, ये तो हमें पता है क्योंकि उसके आगे कुछ जीरो है ही नहीं। आगे क्या देखो बोलिए, बोलिए ताई, the value that a digit has according to its place in a number is called its place value. देखो क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि कोई भी डिजिट जो उसके प्लेस के हिसाब से जो वैल्यू रहती है उसको हम प्लेस वैल्यू बोलते हैं। समझ लो ये है फोर, इसकी क्या वैल्यू है यहाँ पे, अगर ये यहाँ पे है तो इसकी फोर हंड्रेड है, तो हम इसके प्लेस वैल्यू बोलेंगे फोर हंड्रेड है। और ये फोर देखो यहाँ पे है तो इसकी क्या वैल्यू है फोर्टी, तो हम वही उसकी प्लेस वैल्यू बोलेंगे कि फोर की, ये वाले फोर की प्लेस वैल्यू फोर्टी है, ये वाली प्लेस फोर की प्लेस वैल्यू फोर हंड्रेड है। ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखना है क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन हमें आगे आने वाले हैं। देखो आगे अब देखो ताई क्या बोल रही है आगे, ताई बोलिए in the number 576 the place value of 5 is 500, the place value of 7 is 70 and that of 6 is 6। अब ताई क्या बोलिए, देखो ये जो नंबर है हमारे पास 576, इसमें जो देखो जो ये 5 है, देखो ऊपर आप छोटा सा लिख दो यूनिट 10 100, ऐसे हमें आसानी होगी। देखो ताई क्या बोलिए, ये नंबर में 5 की वैल्यू क्या है 500 है क्योंकि ये 100 के नीचे है, 7 की वैल्यू क्या है 70 है क्योंकि ये टेंस के नीचे है, देखो आगे एक जीरो आएगा तो ये 70 है, और 6 की वैल्यू क्या है सिर्फ 6 है। देखो ताई क्या बोलिए, now let's look at some other examples. ताई बोलिए कि चलो अब कोई और उदाहरण को हम देखते हैं। देखो यहाँ पे हमारे, हमारे पास क्या 934। अब देखो यहाँ पे प्लेस वैल्यू 9 की क्या है बच्चों, देखो अगर आपको जानना है ना प्लेस वैल्यू, एक और आसान तरीका है, 9 है उसके आगे कितने जीरो है 1 2, तो आप 9 लिखो, उसके आगे दो, दो नंबर है तो दो नंबर जो है एक दो नंबर है तो वो दो नंबर की जगह जीरो डाल दो। देखो 1 2 0, तो ये क्या हो गया 900, मतलब इसकी 9 की प्लेस वैल्यू यहाँ पे 900 है। या तो आप ऐसे भी देख सकते हो यूनिट 10 100, तो ये 100 के नीचे है तो इसकी 900 है। अब देखो यहाँ पे 3 है तो आप 3 लिखो, उसके आगे एक नंबर है तो एक जीरो डाल दो, 3 की प्लेस वैल्यू हो गई 30। अब देखो बा, बाकी आपका आखिर में बचता है 4, तो 4 अकेला है तो इसकी प्लेस वैल्यू हो जाएगी 4। ओके, अब देखो उसके आगे वाले नंबर पे देखो, उसके आगे वाला नंबर है 705, तो देखो 7 है तो आप 7 लिखो, उसके आगे कितना नंबर है देखो 1 2, तो दो जीरो डाल दो 1 2, तो इसकी प्लेस वैल्यू 7 की होगी 700। अब देखो ये 0 है तो 0 की प्लेस वैल्यू 0 ही होती है, तो आप 0 की 0 ही डाल दो, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है, 0 का हमेशा प्लेस वैल्यू 0 ही रहेगा। ओके, अब देखो यहाँ पे 5 है, 5 के आगे कोई कुछ भी नहीं है तो आप सिर्फ 5 लिख दो, मतलब इसकी प्लेस वैल्यू होगी 5। ओके, चलो अभी आगे देखते हैं। आगे देखो यहाँ पे आपको है, यहाँ पे देखो आपका है, अ, 444, देखो ऊपर यूनिट 10 100 आपको दिया गया है। अब इससे हम प्लेस वैल्यू देखते हैं, तो देखो सबसे पहले हम देखते हैं 100 की प्लेस वैल्यू, 100 के आगे कितना जीरो, सॉरी, अ, 4 जो है, 4 जो है उसके आगे कितना नंबर है 1 2, तो 4 लिखेंगे हम, ये 4 लिखेंगे यहाँ पे, ये देखो ऐसे बताया आपको, 4 लिखेंगे, आगे दो नंबर तो दो जीरो, तो इसकी प्लेस वैल्यू क्या होगी 400। उसके बाद ये वाले 4 पे आएंगे, ये वाला 4 लिखेंगे, उसके आगे कितना नंबर है एक नंबर है तो एक जीरो, तो इसकी प्लेस वैल्यू 40 हो गई। अब ये वाले 4 पे आएंगे, ये वाले 4 के आगे कितना नंबर है एक भी नहीं, तो सिर्फ 4 लिखेंगे, इसकी प्लेस वैल्यू हो गई 4। ओके, अब देखो ये वाला एग्जाम्पल देखो आप, यहाँ पे क्या आपको दिखाया है, यहाँ पे आपको दिया गया है six, six hundred and thirty nine. तो देखो ये 6 की प्लेस, सॉरी हाँ 639, तो देखो ये 6 की अगर आपको प्लेस वैल्यू जानना है तो क्या करेंगे हम, 6 लिखेंगे, उसके आगे कितना नंबर है 1 2, तो 6 लिख के 2 0, तो क्या होगी इसकी प्लेस वैल्यू 600। अब देखो इसकी प्लेस वैल्यू जानना है तो 3 लिखेंगे हम, उसके आगे कितना नंबर है 1 है, तो एक जीरो डाल देंगे, तो इसकी प्लेस वैल्यू क्या होगी थर्टी। अब देखो यहाँ पे हम नाइन जो है तो यहाँ पे हम नाइन लिखेंगे, उसके आगे कितना नंबर है? एक भी नहीं है, तो हम एक भी जीरो नहीं डालेंगे, तो इसकी प्लेस वैल्यू क्या हो गई? नाइन हो गई। ठीक है बच्चों, इस तरीके से आप प्लेस वैल्यू आसानी से जान सकते हो। अब देखो आगे आपको क्वेश्चन क्या है, write the place values of the underline digit. क्या बोल रहे हैं कि जो नंबर दिए गए ना, इसमें जो अंडरलाइन है ना, उसकी आपको सिर्फ प्लेस वैल्यू बतानी है। ठीक है बच्चों, ये एकदम आसान है, मैं आपको बताता हूँ। आप पेंसिल और बुक लेकर बैठिए और मेरे साथ लिख लो। ओके, चलो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखो, देखो बच्चों, मैंने आपके लिए लिख के रखा है। क्वेश्चन देखो क्या है, सेम जो कुछ टेक्स्ट बुक का क्वेश्चन है वही है। Write the place value of the following, place value of the underline digit, digit मतलब कि जो भी अंडरलाइन किया है उसकी प्लेस वैल्यू लिखना है। पहले क्या है देखो आपको 919, तो अगर आपको इस 9 का प्लेस वैल्यू जानना है ना बच्चों, क्या करो आप यहाँ पे एक 9 लिख दो और आगे कितने नंबर है देखो 9 के 1 2, 2 नंबर है तो अब 2 0 डाल दो, 1 2, तो इसकी प्लेस वैल्यू क्या हो गई 900 हो गई, सिंपल। अब देखो यहाँ पे आपको 135 है, तो यहाँ पे आपको 3 की प्लेस वैल्यू जानना है, 3 अंडरलाइन है, तो आप क्या करो मालूम, ये जो 3 है ना वो लिखो, उसके आगे कितना नंबर है, 3 के आगे एक नंबर है तो एक जीरो डाल दो, तो इसकी प्लेस वैल्यू हो गई 30। अब देखो आगे आओ, आगे क्या है आपको, यहाँ पे आपको 20, आपको किसकी प्लेस वैल्यू जाननी है 0 की, तो यहाँ पे आप 0 लिखो, उसके आगे कुछ भी नहीं है, और 0 की प्लेस वैल्यू हमेशा 0 ही रहती है बच्चों, ठीक है, तो ये 0 हो गया। ओके, अब देखो फोर्थ वाले में क्या आपको, आपको है 305, तो इसमें आपको प्लेस वैल्यू लिखनी है 5 की, तो यहाँ पे आप 5 लिखो, उसके आगे कितना नंबर है, एक भी नंबर नहीं है, तो एक भी जीरो नहीं आएगा, मतलब 5 की प्लेस वैल्यू है 5। अब चलो आगे चलते हैं। अब देखो आपको फिफ्थ वाले में क्या दिया हुआ है, फिफ्थ वाले में आपको 480, तो इसमें देखो आपको किसकी प्लेस वैल्यू जाननी है, इसमें आपको 4 की प्लेस वैल्यू जाननी है, तो आप क्या करो, आप सिंपली यहाँ पे 4 लिखो, उसके आगे कितना नंबर है 1 2, तो आप 2 0 डाल दो 1 2, तो इसकी प्लेस वैल्यू क्या होगी 400। अब देखो 6 वाले में क्या आपको 32, इसमें आपको 3 की प्लेस वैल्यू जाननी है, तो आप क्या करो यहाँ पे 3 लिखो, आगे कितना नंबर है एक नंबर है, तो एक जीरो डाल दो, ये होगी इसकी प्लेस वैल्यू 30। सिंपल, ऐसे आपको करना है, ठीक है। चलो अभी आगे देखते हैं। अब आगे आपको क्या दिया हुआ है यहाँ पे, अब देखो आपको है a number and its expanded form folding fun. देखो एक नंबर और उसका एक्सपांडेड मतलब कि बड़ा करके लिखना, नंबर को बढ़ा कर लिखना, फोल्डिंग फन मतलब हम कि ये हमने ना इससे जो हमने पहले वाले चैप्टर है उसमें किया था ऐसे फोल्ड कर करके, वही हम यहाँ भी करेंगे, ठीक है, फोल्ड करके। देखो बच्चों इस तरीके से देखो ये मैंने बनाया ना, देखो ये 4 है यहाँ पे, ये दो जीरो यहाँ पे, ये 400 है, प्लस यहाँ पे देखो 3 0 मतलब यहाँ पे 30 है, उसके बाद प्लस 5 है, ठीक है। ऐसे आपको बनाना है, आप भी बना लो ऐसे ही, फिर हम आगे करते हैं। ओके, देखो आपको ऐसे बनाना है, हाँ बना लो चाहिए तो आप। देखो अभी आगे आपको क्या है, देखो ताई क्या बोल रही है, Let's make a folding card to show a 3 digit number and its expanded form. ताई क्या बोल रही है कि चलो हम ये फोल्डिंग कार्ड बनाते हैं एक 3 डिजिट नंबर और उसका एक्सपांडेड फॉर्म बताने के लिए। अब देखो ताई बता रही है कैसे बत-, बनाना है। Take a strip of paper and fold it into 7 equal parts as shown alongside. ताई क्या बोल रही है कि एक पेपर लो और उसको 7 इक्वल भाग में ऐसे उसको डिवाइड करो, बांटो। आ-, आगे क्या है, ताई क्या बोल रही है, think of 3, uh, digit number. ताई क्या बोल रही है, कोई भी आप 3 डिजिट नंबर सोचो। चलो हम मान लेते हैं 435, ये हमने सोचा है। तो आपको क्या करना है, write the expanded form of this number on the paper strip as shown above. ताई क्या बोल रही है, इस नंबर का एक्सपांडेड फॉर्म जैसे यहाँ पे दिखाया है वैसे लिखो। Now fold the paper along the bold line as shown in, in the figure alongside. ताई क्या बोल रही है कि आप क्या करो, आप ये जो डॉट डॉट वाली लाइन है ना, इस तरीके से आप इसको फोल्ड करो। इसको वहाँ से उठा के यहाँ तक फोल्ड करो, उसके बाद यहाँ से उठा के यहाँ तक फोल्ड करो, करो जो डॉट डॉट लाइन है। आगे क्या, बाय फोल्डिंग द पेपर, अ, जीरो जो दो जीरो है प्लस एंड जो एक जीरो है वो are hidden only, uh, and only the number 435 can be seen. ताई क्या बोली, जब आप इसको उठा के फोल्ड करोगे तो ये वाला जीरो और ये वाला जीरो छिप जाएगा। कैसे बच्चों, देखो हम देखते हैं। देखो बच्चों, पहले तो ये है हमारा एक्सपांडेड फॉर्म, ठीक है। अब इसको हमें जब छोटा करना है, क्या करना है, आपको ये 5 वाला उठा के यहाँ तक करना है, यहाँ पे रख देना है, और उसके बाद यहाँ से ये ऐसे उठा के आपको यहाँ पे लग-, रख देना है। तो देखो आपका क्या बच गया है, 435। देखो इस तरीके से हमारा, देखो ये वाला नंबर है ऐसे बचा है 435, सारे जीरो छिप गए हैं। ओके, देखो ताई वही बोल रही है, thus we can show the number when the paper strip is folded and its expanded form when it's unfolded. ताई क्या बोल रही है कि इस तरीके से हम दिखा सकते हैं कि ये नंबर है हमारा 435। जब हमें इसका एक्सपांडेड फॉर्म कर दिखाना है तो क्या करेंगे, हम पेपर को खोल देंगे। ये हमारा हो गया, ये हमारा एक्सपांडेड फॉर्म हो गया। और अगर हमें नंबर दिखाना है तो हम इसको फोल्ड कर देंगे, ये हमारा नंबर है। देखो 435 एक्सपांडेड फॉर्म हमारा ये हो गया। ओके, ताई वही बोल रही है। आगे देखो क्या है आपको अभी, अब देखो यहाँ पे ताई बता रही है इंट्रोड्यूसिंग द नंबर 1000। देखो बच्चों, अब तक हमने 100 तक पढ़ा था, 100, 200, 300, 400, 500, 900 तक हमने, हमने सिर्फ 100 तक पढ़ा है। अब हम 1000 के बारे, बारे में जानने वाले हैं। आपको तो पहले से पता होगा, मुझे मालूम है, आपने 1000 के नोट देखे होंगे, ये सब 1000 तो आपको पता होगा। यहाँ पे हम पढ़ना शुरू करें 1000 के बारे में। देखो 1000 क्या होता है, यहाँ पे क्या बताया गया, देखो we get 100 when we add 99 and 1, 99 plus 1 is equal to 100। देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि जब हम 99 में 1 को ऐड करते हैं तो हमें मिलता है 100। अब समझ लो आपके पास 99 रुपीज है, उसमें एक रुपया आप ऐड करोगे, एक रुपया मिलाओगे तो आपके पास 100 रुपये हो जाएंगे। वही यहाँ पे बताया है। अब आगे क्या बोल रहे हैं, now let us add 1 to 999 in vertical arrangement. अब क्या बोल रहे हैं कि चलो जो 999 है इसमें हम 1 ऐड करते हैं।
तो देखो कैसा रहेगा। अब देखो यहाँ पे क्या है, nine units plus one unit make ten units. अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि नाइन प्लस वन जो है उसको ऐड करेंगे तो बन जाएगा टेन। नाइन प्लस वन कितना होता है बच्चों? देखो नौ उंगलियां निकालो, आपकी ये नौ उंगलियां है, इसमें एक और ऐड कर दो कितना हो जाएगा टेन। टेन हो गया ना। तो टेन जो होएगा बच्चों, देखो आपको तो याद होगा एडिशन में कैसे रहता है। अब देखो यहाँ पे टेन है तो हम ये वाला नंबर जो है, ये वाला राइट साइड वाला लिखते हैं नीचे, और जो लेफ्ट साइड वाला नंबर है ये वाला, इसे हम कैरी में लिख देते हैं। तो देखो हमारा यहाँ पे राइट साइड वाला नंबर लिखिए, लेफ्ट वाला यहाँ पे कैरी में चला गया, कैरी ओवर हो गया। अब देखो उसके बाद क्या नाइन है, नाइन के नीचे कुछ भी नहीं है, तो हम कैरी ओवर वाला नंबर जोड़ेंगे, क्या हो जाएगा नाइन प्लस वन वापस टेन हो जाएगा। तो टेन का जीरो नीचे और वन वापस कैरी ओवर में चला गया, ठीक है। अब अब देखो यहाँ पे नाइन है, वापस नाइन के नीचे कुछ नहीं है, तो ये कैरी ओवर वाला जोड़ेंगे क्या हो जाएगा टेन हो जाएगा। तो देखो टेन हुआ तो वापस यहाँ पे जीरो आ जाएगा और वन कैरी ओवर होके यहाँ पे चला जाएगा। अब देखो यहाँ पे कुछ भी नहीं है तो ये वन कैरी ओवर वाला नीचे आ जाएगा। तो क्या हो गया देखो बच्चों वन थाउजेंड, मतलब नाइन हंड्रेड एंड नाइनटी नाइन में हम एक और जोड़ेंगे तो बन जाएगा वन थाउजेंड। ओके, देखो यहाँ पे वही बताया है, now tens and one tens make ten tens which is one hundred. क्या बोल रहे हैं कि अगर आप नाइन में नाइन जो टेंस है मतलब ये वाला है, इसमें आप वन जोड़ोगे तो ये बन जाएगा टेन, जो हो जाएगा वन हंड्रेड हो जाएगा। Nine hundred and one hundred makes ten hundreds. अब क्या बोल रहे हैं कि नाइन हंड्रेड और वन हंड्रेड अगर हम जोड़ेंगे उसमें क्या बन जाएगा टेन हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। This again give us a one which has to be carried over, so we make a new place for this carried over. अब क्या बोल रहे हैं कि अभी तक तो हमें हंड्रेड तक मालूम था, अब हमारे पास जो एक और नया, देखो यहाँ पे हमने जीरो लिखा और वन कैरी ओवर यहाँ पे गया, तो अब ये वन लिखने के लिए हमें नया एक प्लेस बनाना पड़ेगा, थाउजेंड जिसे हम बोलते हैं। तो अब से हमें एक और प्लेस मालूम पड़ी है थाउजेंड, अभी तक हमने हंड्रेड तक सीखा था, ये थाउजेंड, तो ये क्या बन जाएगा वन थाउजेंड। अब देखो आगे क्या बोल रहे हैं, in the number one thousand there is one in thousands place and there are zeros in all other place. अब क्या बोल रहे हैं कि वन थाउजेंड जो नंबर रहता है जहां से स्टार्ट होता है वहां पे वन रहता है, थाउजेंड की जगह पे वन और बाकी जगह पे तीन जगह पे जीरो रहता है, ठीक है। अब देखो आगे क्या है, this number is read as one thousand. अब देखो मतलब कि यहाँ पे वन है, बाकी उसके अगर तीन जीरो रहेगा तो हम इसे वन थाउजेंड पढ़ते हैं। अगर वन है उसके आगे दो जीरो सिर्फ है तो उसे हम वन हंड्रेड पढ़ते हैं, ठीक है। तीन जीरो है अगर वन के आगे तो हम वन थाउजेंड पढ़ेंगे, ओके। अब देखो बच्चों यहाँ पे आपको एक एग्जाम्पल दिया गया है। यहाँ पे देखो मोती माला है, उसके अंदर, अंदर देखो माला के अंदर मोती है, तो एक माला में दस मोती है। तो यहाँ पे देखो कितनी माला है total, one two three four five six seven eight nine ten माला है। पहले वाली लाइन में टेन माला है, तो एक माला में अगर दस मोती है तो दस माला में कितनी मोती हो जाएगी बच्चों, सौ मोती हो जाएगी ना। तो पहली लाइन में सौ मोती है, दूसरी लाइन में एक और, एक और सौ मोती है तो हो जाएगी दो सौ मोती, फिर तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, सात सौ, आठ सौ, नौ सौ, हज़ार। टोटल देखो बच्चों सौ माला है। अब देखो सौ माला है, यहाँ पे सौ माला है और हर एक माला के अंदर दस मोती है। तो कितनी मोती हो जाएगी बच्चों? देखो दस मोती हर एक माला के अंदर है और टोटल सौ माला है। तो मतलब हमें ये जो जीरो है यहाँ पे लिख देंगे तो कितनी जगह हज़ार मोती, मतलब इन सब में मिला के हज़ार मोती है। देखो क्या बोले, ten beads in one string, then thousand beads in hundred such strings, hence hundred tens also make thousand. बोले कि अगर एक में टेन बीड्स है, मतलब आप बोल सकते हो मोती है, तो वैसे सौ जो आपको माला रहेगी तो उसको मिला के हज़ार होएगा। या तो आपको बोल रहे हैं कि अगर हम ऐसे भी देख सकते हैं कि हंड्रेड टेंस मतलब कि सौ को अगर आप दस बार लोगे तो हज़ार बनेगा। देखो आपके पास सौ रुपये है, सौ रुपये की दस नोट रहेगी तो कितना हो जाएगा बच्चों, हज़ार रुपये हो जाएगा ना। तो यही बोल रहे हैं कि hundred tens is equal to one thousand. Okay, तो बच्चों यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अभी अगले वीडियो में हम करेंगे एडिशन विदाउट कैरिंग ओवर, ये हम करेंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको ये वीडियो भी मिले। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो जो हमने अभी किया है तो आप इस वीडियो को लाइक करो और शेयर करो अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.